आप देख रहे हैं SPN 9 News पंजाब के कैबिनेट मंतरी नवजोस सिंग सिद्धू एक बार फिर से अपने बगावती तेवर में है और तो और मुखे मंतरी कैप्टन अमरेंदर सिंग से विवात की बाद अब सिद्धू ने कांग्रेस की बैठकों से भी दूरियां बना ली है यही आल उनका भाजपा से नाता तोड़ने से पहले भी था वो चंदिगर में होने के बावजूद अपने आवास से थोड़ी दूर पर बुलाई गई कांग्रेस की बैठक में नहीं गए और तो और उन्होंने पतकार सुए बाक्षीत की और खुद पर लगे आरोपों की सफाई देने के संग सीएम कैप्टन अवरिंदर सिंग पर इशारों में निराशा भी साधा की जी हाँ दरासल कांग्रेस ने वीरवार को कांग्रेस विदायक दल और सबी सांसदो की बैठक बुलाई थी जिसमें सिद्धू नहीं नजर आए जी हाँ पंचा भवन में बुलाई गई बैठक से आदा किलोमेटर दूर कैबिनेच मंतरी नवजो सिंग सिद्धू अपने आवास में थे लेकिन बैठक में नहीं पहुँचे सिद्धू की गैर मौजूदगी में विदायकों ने शेहरों के विकास का रोना रोया विदायकों ने सिद्धू का नाम लिये बगएर उन पर निशाना सादा दूसरी और मंतरियों ने आरोब बे लगाया कि अफसर उनकी नहीं सुनते हैं विदायकों ने सिद्धू का नाम तो नहीं लिया लेकिन शेहरों में विकास नहीं होने का मुद्दा भी उठाया नहीं किये गए हैं और तो और ये सिर्फ काग्जों में ही है अम्रेट सर से इंद्रवीर सिंग बुलारिया ने कहा कि नगर निगम ने शहर में सही से काम नहीं किया अपकों ये वदादे की पंठक मुद्धों पर कॉंग्रेस के फायर ब्रांड मंत्री सुखजिंदर कि बादलों को कब ठोकेंगे आपकों ये वदाना चाहेंगे कि इसके अलावा सिद्धु की गैरहाजरी भी बैठक में चर्चा का विशे रही विदायकों ने उनके विभाग में कामकाच पर सवाल उठाते हुए उन पर ही निशाना सादा सिद्धु की इस बैठक से गैरहा नूड में नजर आ रहे हैं सिद्धु जस तरीके से शेरो शायरी की जरी अपने अक्रमक तेवर दिखा रहे हैं उनके अगले सियासी कदम को लेकर काई तरह की चर्चाएं चल रही हैं इसको लेकर सिद्धु की दवाब की राजनीती से भी जोड़ा जा रहा है कॉंग्रेस की बेटक से दूर रहें सिद्धु अपने आवास पर पत्रकारों से बातचीत कर दिया है वो लोगसबाद चुनाव 2019 के परिणाम के बाद पहली बार खुल कर सामने आए अभी तक वो शोशल मीडिया की जरीए ही अपनी पस्तिती दर्ज करा रहे थे और अपने जुमलों और शेरोशारी से अपने तेवर दिखा रहे थे पत्रकारों से बातचीत में सिद्धु मुख्यमंतरी कैप्चन अरविंदर सिंग के आरोपो का उन्होंने जवाब दिया और साथी साथ उन्होंने अपने काम काच को लेकर भी बात की सिद्धु ने बताया कि उन् आकों ये भी बताना चाहेंगे कि मैं अपने विवा की रिपोर्ट जारी करूंगा अमरिंदर को जो फैसला लेना ले ले ये भी सिद्धु ने कहा है इसके इलावा पूरे तरीके से वो जिस तरीके से बैठक मी नहीं आए तो कहा जा रहा है कि बगावती तेवर और कॉंग नाए न्यूस के साथ साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले